नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं सुमित चौधरी और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ancient Greco Roman astronomer, mathematician and geographer Claudius Ptolemy की बायोग्राफी और इनके कंट्रीब्यूशन के बारे में। दोस्तों, पहली शताब्दी में पैदा हुए टोलमी ने उस जमाने में भी इस यूनिवर्स और ग्रहों की स्थिति को समझने के लिए माइथोलॉजी का सहारा नहीं लिया, बल्कि उन्होंने मैथमेटिक्स और अपनी ऑब्जर्वेशन के सहारे इस यूनिवर्स को समझने की कोशिश की और उसी के आधार पे अपने कुछ सिद्धांतों को लोगों के सामने प्रेजेंट किया। हालांकि 1500 सालों के बाद उन सिद्धांतों को कुछ हद तक गलत साबित कर दिया गया, बहुत सारे सिद्धांत इनके गलत साबित हो गए, लेकिन बात यह महत्वपूर्ण नहीं है कि इनके सिद्धांत गलत हो गए। बात ये तो चलता रहता है साइंस की फील्ड में, आने वाले समय में बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो आज आप पढ़ रहे हो, आने वाले समय में उनको गलत साबित कर दिया जाएगा। बात महत्वपूर्ण ये है कि उस जमाने में भी Claudius Ptolemy ने साइंस की अप्रोच को जिस तरीके से अपना कंट्रीब्यूशन दिया उसे आप कभी भी भुलाया नहीं जा सकता। और इनकी जो थ्योरीज हैं और उन इनका जो कंट्रीब्यूशन है, चाहे वो जियोग्राफी के फील्ड में हो, चाहे वो एस्ट्रोनॉमी की फील्ड में हो, चाहे वो जियोमेट्री में हो, मैथमेटिक्स में हो, उसको आज भी पढ़ा जाता है और लोगों को पढ़ाया जाता है। तो इनके बारे में बात करते हैं, इनके कोट से शुरू करते हैं। सबसे पहले इन्होंने एक बात कही थी, कहा था कि I know I that I am a mortal and the creature of a day. मैं नश्वर हूँ, मर जाऊँगा, एक दिन का क्रिएचर हूँ, लेकिन जब भी मैं इन सितारों को देखता हूँ अपनी धुरी पे घूमते हुए, तो मैं अपने आप को पाता हूँ कि मैंने जैसे जैसे कि मेरे पैर ही इस ज़मीन पे नहीं है, मैं इस ज़मीन पे हूँ ही नहीं, जैसे कि जीउस मेरे साथ हैं, मैं उनके साथ में खड़ा हूँ और सभी देवताओं के साथ मैं भोजन कर रहा हूँ। जीउस कौन है? जीउस ग्रीक गॉड हैं। जीउस जो है ग्रीक गॉड्स के भी एक तरीके से किंग हैं। मैंने ग्रीक माइथोलॉजी के बारे में वीडियो बना रखा है सेपरेटली, तो आप जाके वो भी देख सकते हैं। तो इनका जो प्रेम है एस्ट्रोनॉमी के प्रति, उसको आप इस कोट से ही समझ सकते हैं कि जब ये ग्रहों को देखते हैं, उनकी गति को देखते हैं, उनको समझने की कोशिश करते हैं, तो ये अपने आप को इस तरीके से फील करते हैं जैसे कि ये स्वर्ग में ही पहुंच गए हैं, जैसे कि ये देवताओं के साथ बैठे हैं। इस तरीके से ये अपने आप को खुश फील करते हैं जब ये ग्रहों को देखते हैं। हालांकि ये खुद जानते हैं कि वो नश्वर हैं, वो मर जाएंगे एक दिन, कुछ भी नहीं है ऐसा, सच में तो ऐसा नहीं हो रहा है, लेकिन ये इतना ज़्यादा लगाव रखते हैं अपने एस्ट्रोनॉमी के सब्जेक्ट से। अब बात आती है Claudius Ptolemy कौन है। मैंने बहुत कुछ तो आपको बता दिया, इस स्लाइड में जो चीज़ें हैं वो तो मैंने वैसे ही बता दी। इन्होंने कहा कौन है, ग्रेको इजिप्शियन mathematician है, इजिप्शियन है, ग्रेको रोमन भी लिखा होगा। इजिप्ट में इन्होंने अपना ज़्यादातर जीवन जो है वो इजिप्ट में ही बिताया, लेकिन वैसे ये ग्रीक थे। तो astronomer हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, Geographer हैं, राइटर हैं, mathematician हैं, ये सब इन्होंने अपनी लाइफ में काम किए हैं। अलेक्जेंड्रिया जो है, जो रोमन अंपायर का प्रोविंस हुआ करता था, किसी समय पे ये ग्रीक अंपायर का भी जगह हुआ करती थी। अलेक्जेंड्रिया कहाँ है? ये देखो, अलेक्जेंड्रिया है यहाँ पे, मेडिटेरियन कोस्ट के ऊपर है, मेडिटेरियन जो सी है उसके किनारे पे है, इजिप्ट में पड़ता है। अलेक्जेंड्रिया नाम ही इसका इसलिए पड़ा था जब इजिप्शियन अंपायर को अलेक्जेंडर द ग्रेट ने जीत लिया था, उसके बाद इसका नाम अलेक्जेंड्रिया पड़ा था। तो पहले ये हिस्सा हुआ करता था ग्रीक अंपायर का, उसके बाद लगभग 31 बीसी में जब पूरी तरीके से रोमन अंपायर ने ग्रीक अंपायर को अपने कंट्रोल में ले लिया था तो ये रोमन अंपायर का हिस्सा हो गया। तो वहाँ पे इन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी को जिया, लगभग जिया। अब कहाँ पैदा हुए उसकी अलग बात है। इन्होंने अपना जो मॉडल दिया वो था geocentric model. ये सबसे महत्वपूर्ण है, इसके बारे में हम आगे चल के बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। यही मॉडल की वजह से टोलमी को सबसे ज़्यादा याद किया जाता है। अब बात करते हैं इनकी अर्ली लाइफ की। पहले इनकी पर्सनल लाइफ की बात कर लेते हैं, उसके बाद इनके कंट्रीब्यूशन की बात करेंगे। हर फील्ड में बात करेंगे, चाहे एस्ट्रोनॉमी की फील्ड हो, जियोग्राफी की हो या मैथमेटिक्स की फील्ड हो। तो मेन बात ये है कि इनकी अर्ली लाइफ जो है ना, उसके बारे में ज़्यादा चीज़ें अवेलेबल ही नहीं है, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल ही नहीं है कि टोलमी का जन्म एग्जैक्टली कहाँ पे हुआ। अब ये बात है कि अलेक्जेंड्रिया में इन्होंने अपना ज़्यादातर जीवन जिया है, लेकिन इनका जो बर्थ प्लेस है वो अलेक्जेंड्रिया नहीं है। ऐसा माना जाता है कि टोलमाइज नाम की एक जगह है हर्मियोस, यहाँ पे इनका जन्म हुआ था लगभग, और ये इजिप्ट में रहे, लेकिन ये इजिप्शियन नहीं थे, ये ग्रीक थे और ग्रीक गॉड्स को ही मानते थे। ग्रीक माइथोलॉजी, जो ग्रीक कल्चर था उसी को ये जीते थे। इनका जन्म की बात करें तो लगभग 90 एडी के आसपास इनका जन्म हुआ। कुछ लोग कहते हैं कि 100 एडी के आसपास जन्म हुआ, लेकिन बात बेसिकली ये है कि 90 से 100 एडी के बीच में कहीं जन्म हुआ है। और इनकी डेथ जो है कहीं जगह मिलेगी आपको 168 एडी, कहीं 170 एडी मिलेगी, कहीं 186 एडी मिलेगी। तो बेसिकली बात आप ये कह सकते हैं कि पहली और दूसरी शताब्दी के बीच में ये जिंदा रहे थे, उस समय पे ही इन्होंने अपना सारा काम किया। महत्वपूर्ण इनका कंट्रीब्यूशन है, इनका जो जन्म और मृत्यु जो है वो इतनी महत्वपूर्ण नहीं है। बात इंपॉर्टेंट है कि अलेक्जेंड्रिया में रहे और यहीं पे इन्होंने अपनी सारी रिसर्च करी, और इसके बाद इनके काम की बात कर लेते हैं। टोलमी ने अलग अलग फील्ड में बहुत सारा काम किया है, मैथमेटिक्स में किया है, जियोमेट्री में किया है, जियोमेट्री तो मैथमेटिक्स का ही हिस्सा है, एस्ट्रोनॉमी में किया है, जियोग्राफी में किया है। क्या क्या काम किया है? सबसे जो महत्वपूर्ण काम है इनका वो है एस्ट्रोनॉमी में। एस्ट्रोनॉमी में इन्होंने जो किताब लिखी वो इनका है एल्मागेस्ट। एल्मागेस्ट का मतलब ही होता है द ग्रेटेस्ट. ग्रेटेस्ट अरबी और ये लैटिन में कहीं मिक्स करके ये शब्द बना है, इसका मतलब होता है ग्रेटेस्ट। तो एल्मागेस्ट जो है ना, ये उस जमाने की, अगर पहली और दूसरी शताब्दी की बात करें, उस दौर की सबसे पुरानी बुक मानी जाती है जो एस्ट्रोनॉमी के ऊपर लिखी गई किताब अवेलेबल है आज के समय। तो पहले लिखी गई होंगी लेकिन अवेलेबल कोई बुक है नहीं उस जमाने की, सिर्फ यही अवेलेबल है।
इसको रीराइट किया गया है बाद में। ये बुक जो है जे जे जी टोमर ने लिखी है इसको, टॉलमी के जो अल्मागेस्ट में जो भी टॉलमी ने अपने सिद्धांत दिए उनके बारे में है। क्या सिद्धांत दिए उससे पहले समझते हैं कि इनकी एस्ट्रोनॉमी का जो डेवलपमेंट है वो कैसे हुआ। एस्ट्रोनॉमी का जो सब्जेक्ट इन्होंने पढ़ा उसमें इन्होंने बेबीलोनियंस और जो ग्रीक एस्ट्रोनॉमर्स थे उनकी जितनी भी रिसर्च अवेलेबल थी उसको पूरा पढ़ा, डिटेल में पढ़ा। जितने भी बेबीलोनियंस ने और ग्रीक एस्ट्रोनॉमर्स ने जो भी चीज़ें लिखी थी, लगभग 800 सालों का जो इतिहास रहा था एस्ट्रोनॉमी में, जितने एस्ट्रोनॉमर हुए थे उन सभी खगोल वैज्ञानिकों की जो रिसर्च है, ऑब्जर्वेशन है, उनकी जो गणनाएं हैं, उनकी जो टेबल्स हैं, उनको इन्होंने डीपली स्टडी किया। उसके बाद इन्होंने चीज़ों को समझने की कोशिश की कि जो ग्रह हैं, जो भी ग्रह रोज हैं, जैसे दूसरे ग्रहों को, जो तारों को देखना, सन को देखना, मून को देखना, इनकी गति को समझना कि कब कहाँ पे कौन सा सूरज कब उदय होता है, कब अस्त होता है, चांद कब से कब तक दिखता है, कौन से दिन कितने टाइम तक दिखता है, इन सभी चीज़ों को इन्होंने ओपन आइज से देखने की कोशिश की, नेक्ड आइज से देखने की कोशिश की। क्योंकि देखिए आप जानते हैं उस समय कोई टेलीस्कोप जैसी चीज़ें तो थी नहीं, बहुत अच्छी क्वालिटी के टेलीस्कोप आपको मिल जाएंगे ऐसा तो था नहीं, तो इनके पास तो नेक्ड आइज से ही देखने का ही ऑप्शन था। तो उससे इन्होंने चीज़ों को जितना ये समझ पाए ऑब्जर्वेशन से उतना इन्होंने समझने की कोशिश करी। उसके बाद ये एस्ट्रोनॉमी में पुराने एस्ट्रोनॉमर से ज़्यादा सक्सेसफुल क्यों हुए, वो हो पाए इनकी मैथमेटिक्स की वजह से। इन्होंने कहा कि अगर खगोल विज्ञान को आप समझना चाहते हो तो गणित की मदद लीजिए, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है गणित से समझना। और बहुत सारे जो पुराने फिलोसोफर्स थे जिन्होंने मैथमेटिक्स को ज़्यादा एक तरीके से समझने की कोशिश की, वो विज्ञान की फील्ड में भी बहुत सक्सेसफुल रहे हैं। तो मैथमेटिक्स के सहारे इन्होंने चीज़ों को समझने की कोशिश की। इन्होंने टेबल्स बनाई, बहुत सारी टेबल्स बनाई जिनके सहारे उन्होंने बहुत सारे प्लैनेट्स को एक तरीके से उनकी स्थिति, वो पहले की स्थिति और बाद की स्थिति तक का आकलन कर दिया कि ये जैसे ग्रह है तो चार दिन बाद इस ग्रह की स्थिति कहाँ होगी। तो इसके लिए उन्होंने टेबल्स बनाई। इन्होंने इवन सूरज और चांद की जो स्थिति है उसकी राइजिंग और उसकी सेटिंग जो है, जो राइज होता है और अस्त होता है सूरज, उसकी स्थिति को भी ऑब्जर्व किया। उनके लिए भी टेबल बनाई कि कौन से दिन सूरज कितने बजे उदय होगा और कितने बजे अस्त होगा। तो इसकी भी इन्होंने एक तरीके से टेबल्स बनाई और उनको भी एक तरीके से काफ़ी एक्यूरेट इन्होंने चीज़ों को करने की कोशिश करी। उसके बाद जो टोलमी का जो महत्वपूर्ण काम है जिसके ऊपर इनको इनके साथ बात की जाती है और जो मॉडल महत्वपूर्ण है वो है geocentric model. हालांकि ये geocentric model जो है यूनिवर्स का, ये गलत साबित हो गया, लेकिन गलत साबित होने में भी 1500 साल लग गए इस मॉडल को। ये मॉडल क्या है इसी को अब हम समझेंगे। ये 1500 सालों तक ये मॉडल चलता रहा और ये मॉडल समझते हैं। देखिए इन्होंने सबसे पहले बात कही मैं आपको ये दो स्लाइड्स इसके बारे में लिख रखी हैं, लेकिन मैं आपको सीधा डायग्राम से ही समझाता हूँ। इन्होंने कहा कि अर्थ जो है वो एक स्टेशनरी स्पीयर है। स्टेशनरी यानी ये एकदम स्थिर रहता है, ना घूमता है, ना कहीं धुरी पे चक्कर लगाता है, ना रिवॉल्व करता है। तो अर्थ जो है वो तो है स्टेशनरी और ये सेंटर ऑफ यूनिवर्स है, सेंटर ऑफ यूनिवर्स है, इसीलिए इस मॉडल को क्या कहा जाता है, जियोसेंट्रिक। पृथ्वी जो है अर्थ सेंटर्ड मॉडल इसको कहा जाता है। इसमें इन्होंने कहा कि पृथ्वी जो है वो सेंटर में है, उसके चारों तरफ चक्कर लगाता है मून, उसके बाहर है मर्क्यूरी, उसके बाहर है वीनस और वीनस के बाहर है सन। ये इन्होंने क्रम बताया है, ऐसे ही नहीं है ये डायग्राम। ये बे-, बेसिकली ये जो मॉडल देखा रखा है यहाँ पे, ये टोलमी का मॉडल ही है, ये टोलमी का मॉडल ही है। टोलमी के मॉडल के हिसाब से अर्थ को सेंटर में रखा गया, उसके जस्ट बाहर है मून, मून के बाहर है मर्क्यूरी, फिर है वीनस और फिर है सन। सन के बाहर है मार्स, मार्स के बाहर है जुपिटर और जुपिटर के बाहर है सैटर्न, और सैटर्न के बाहर जो है वो तारामंडल के तारामंडल है एक, और वहाँ पे बहुत सारे तारे हैं। ताराओं, तारों को इन्होंने भी बहुत दूरी पे बताया है, कहा है कि तारे जो हैं वो स्टेशनरी हैं और वो भी एक जगह रहते हैं। और इन्होंने क्या कहा कि पृथ्वी चक्कर नहीं लगाती है, पृथ्वी के चारों तरफ सूरज चक्कर लगाता है, मून चक्कर लगाता है, वीनस चक्कर लगाता है। हालांकि ये बात आप जानते हैं कि ये गलत बात है, हम ये बात जानते हैं कि आगे चल के इस सिद्धांत को गलत साबित कर दिया गया। सिद्धांत क्या है एक्चुअल में, क्या है कि सूरज के चारों तरफ क्या चक्कर लगाते हैं, सारे के सारे ग्रह चक्कर लगाते हैं। और ये बात सही है कि पृथ्वी के चारों तरफ मून चक्कर लगाता है, लेकिन मून जो है वो उपग्रह है, वो ग्रह के चारों तरफ चक्कर लगाने वाला उपग्रह है, ठीक है। तो ये अलग है, प्लेनेट है ये, और ये उपग्रह है, अलग अलग चीज़ें हैं। इस सिद्धांत को इन्होंने दिया और इसमें क्या क्या चीज़ें कही कि अर्थ प्लेनेट जो है वो सेंटर है इस यूनिवर्स का, और ये जियोग्राफिक सेंटर है, इस geocentric model इसीलिए इसको कहा जाता है। मून जो है वो सबसे पास में है, क्लोजेस्ट है अर्थ के, फिर मर्क्यूरी, वीनस और है, उसके बाद सन है, उसके बाद सैटर्न तक के ऑर्बिट्स के बारे में बात करी, फिर 48 कॉन्स्टेलेशंस के बारे में बात करी कि जो तारामंडल है उनके बारे में बात करी। तो ये मॉडल इन्होंने रिप्रेजेंट किया अपनी गणनाओं के आधार पे, अपनी मैथमेटिक्स के आधार पे। देखिए टोलमी का जो मॉडल है, चाहे किसी भी तरीके से इसको गलत साबित भले ही कर दिया गया, भले भले ही गलत साबित हो गया, लेकिन अर्थ से जिस तरीके से इन्होंने चीज़ों को ऑब्जर्व किया और इन्होंने कम से कम ये तो देखा कि ये चीज़ें एक दूसरे के चारों तरफ राउंड चक्कर लगाती हैं। चाहे अर्थ ये चीज़ देखनी हो कि इन्होंने ये देखा कि सन को अगर स्टेशनरी मानते तो इनको ये देखना पड़ता कि अर्थ चक्कर लगा रहा है, लेकिन इन्होंने अर्थ को स्टेशनरी मान लिया तो अपने आप इनको लगने लग गया कि सन चक्कर लगाता है। तो ये चीज़ें हुई। लेकिन इस मॉडल को बाद में कोपरनिकस ने 1543 में, कोपरनिकस की बायोग्राफी मैंने ऑलरेडी कवर करा दी है, तो इन्होंने जो है 1543 में इस मॉडल को जाके कंप्लीटली डिस्क्रेडिट कर दिया कि ये बात सही नहीं है, एक्चुअल में मॉडल ऐसा होना चाहिए, सन के चारों तरफ चक्कर लगाता है, सारे के सारे प्लैनेट चक्कर लगाते हैं, मर्क्यूरी, वीनस और फिर अर्थ आता है, फिर मार्स और ये जुपिटर, सैटर्न वगैरह सब बाद में आते हैं। ये सब कही। और तारामंडल के बारे में भी बात की कि तारे जो हैं वो बहुत दूर हैं, वो सन से काफ़ी दूर हैं, इसलिए वो आपको इतने छोटे नज़र आते हैं। ये सब चीज़ें इन्होंने अपने मॉडल में दिया, जिसको हीलियोसेंट्रिक मॉडल कहा जाता है। हीलियोसेंट्रिक यानी कि सन जिसके सेंटर में है। हालांकि ये जो मॉडल है इसमें बहुत सारी खामियां इसमें भी थी, बहुत सारी चीज़ें जो कोपरनिकस ने बोली उनमें भी कमियां थी, लेकिन ये जो चीज़ें इन्होंने बताई ये शुरुआती दौर था, शुरुआती दौर था जब टोलमी ने अपना सिद्धांत दिया। टोलमी का जो यूनिवर्स है वो शुरुआती था और कोपरनिकस के समय पे साइंस ने काफ़ी कुछ डेवलप भी कर लिया था, ऐसा नहीं है। अब टोलमी का मैथमेटिक्स की फील्ड में योगदान देखते हैं, उन्होंने मैथमेटिक्स की फील्ड में क्या योगदान दिया, क्या उनकी चीज़ें थी। अब मैंने क्या कहा, क्योंकि एस्ट्रोनॉमी में वो सक्सेसफुल इसीलिए हो पाए क्योंकि उनकी मैथमेटिक्स बहुत अच्छी थी। स्पेशली उन्होंने जियोमेट्री और ट्रिग्नोमेट्री में काफ़ी काम किया और उसमें उन्होंने कंट्रीब्यूट किया। तो उस समय के जो पुराने फिलोसोफर थे, देखिए पुराने जो मैथमेटिशियन थे, पाइथागोरस वगैरह हो चुके थे उस समय, तो उनकी उन सिद्धांतों की ये हेल्प ले सकते थे। पाइथागोरस की बायोग्राफी भी मैंने कवर करा दी है। तो इन्होंने एक नया, एक नई थ्योरम दी जिसके थ्रू ये क्या कैलकुलेट कर सकते थे, सर्कल की कोड कैलकुलेट कर सकते थे। सर्कल की कोड क्या होती है, ये है सर्कल, और सर्कल की सरकमफेरेंस के किन्हीं भी दो बिंदुओं को मिलाने वाली लाइन को क्या कहते हैं, कोड कहते हैं। हिंदी में क्या कहते हैं, जीवा कहते हैं। परिधि पे स्थित दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा क्या होती है, जीवा या कोड होती है। तो इसको निकालने का इन्होंने एक मेथड भी निकाला। और टोलमी की एक थ्योरम आपने नाइन्थ टेंथ क्लास में पढ़ी होगी। ये थ्योरम क्या कहती है, ये कहती है किसी भी क्वाड्रिलेटरल में, कौन से क्वाड्रिलेटरल में, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल क्या होता है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल वो क्वाड्रिलेटरल होता है जो किसी भी सर्कल के अंदर बना होता है। किसी भी सर्कल के अंदर बने हुए क्वाड्रिलेटरल को क्या कहेंगे, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल या चक्रीय चतुर्भुज। चक्रीय चतुर्भुज के अंदर उसके जो विकर्ण है, यानी उनके जो डायगोनल्स हैं, ये विकर्ण है, ये डायगोनल्स है, A B C D triangles के अंदर ए सी इसका डायगोनल है और बी डी डायगोनल है। इन दोनों का जो मल्टीपल है, इनका जो प्रोडक्ट है वो किसके बराबर होगा, अपोजिट साइड्स के प्रोडक्ट के सम के बराबर। यानी ए बी को सी डी से गुणा करो, उसके बीच में किसका प्लस का साइन लगाओ और ए डी को बी सी से गुणा करो, तो इनके प्रोडक्ट के सम के बराबर होगा। ये थ्योरम दी थी टोलमी ने उस जमाने में। बहुत महत्वपूर्ण थ्योरम है, अभी भी इसको पढ़ाया जाता है और इसको ये गलत नहीं है, एकदम सही है। तो ये चीज़ें हैं कि इस तरीके से इन्होंने चीज़ों को देखने की कोशिश की। एक रेक्टेंगल लिया, एक, एक रेक्टेंगल लिया और एक स्क्वायर लिया, इससे इनकी साइड जो है वो पता थी, जैसे बी और ए की लंबाई पता है, एक्स वाई जो है अंदर वाले साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की साइड वो हैं, क्या बोलते हैं, विकर्ण है, उसके डायगोनल्स हैं। तो एक्स इंटू वाई क्या होगा, A into C D B into D, इनके सम के बराबर होगा। ये इन्होंने थ्योरम दी थी टोलमी ने।
बहुत महत्वपूर्ण थ्योरम है ये, टोलमी ने मैथमेटिक्स में काफ़ी योगदान दिया है, उसको ध्यान रखा जाएगा। उसके बाद है जियोमेट्री की बात कर देते हैं। जियोमेट्री के बारे में बात करें, Geography की बात करते हैं, सॉरी, भूगोल में इन्होंने क्या योगदान दिया, तो इन्होंने एक बहुत ही महत्वपूर्ण किताब लिखी थी जिसका नाम है जियोग्राफिया। जियोग्राफिया जो किताब है ये लोगों को पता ही नहीं थी। तेरह सौ साल तक ये किताब जो है कहाँ रही, कहाँ गायब रही, इनके वर्क को एक तरीके से पता ही नहीं चला लोगों को। और उसके बाद में लगभग तेरह सौ के आसपास, सन तेरह सौ के आसपास टोलमी ने जियोग्राफी में भी कुछ काम किया है, ये लोगों को पता चला जब बेजेंटाइन एम्पायर के कुछ स्कॉलर्स ने इनके काम को ढूंढ लिया और उसके बाद इनकी मैन्युस्क्रिप्ट लिखना शुरू कर दिया कि ये टोलमी का काम है, ये ये चीज़ें टोलमी ने बताई हैं। उन्होंने जो मैप्स बनाए हुए थे उन टोलमी की जो किताब में जियोग्राफिया में, उन सभी को खोज निकाला। तो इन किताबों में हमें इस जियोग्राफिया जो किताब है इसके अंदर हमें पता चलता है कि टोलमी ने लोगों को मैप्स बनाने की टेक्निक्स बताई और उनके बारे में जिस तरीके से भी मैप ड्रॉ किए जा सकते हैं उसके लिए उन्होंने काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन इसके अंदर प्रोवाइड करी है। और उस समय का जो कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड था जिसमें उन्होंने पुराने जो रोमन साम्राज्य की बात करी, पुराने ग्रीक साम्राज्य की बात की, पर्शियन एम्पायर की, बेबीलोनिया की, इस इलाके में वो रहे थे, जितना भी नॉन वर्ल्ड वो जानते थे उस सारे वर्ल्ड के उन्होंने मानचित्र बनाए हैं, मैप्स बनाए हैं और उन मैप्स को इस तर, इस तरीके से बनाया है कि उसमें लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड्स को भी इंक्लूड किया है और लगभग आठ हज़ार लोकेशंस को लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड्स के ऊपर एक तरीके से बनाया है ताकि उन मैप्स को कॉपी करके उनके डुप्लीकेट मैप्स भी बनाए जा सके। ऐसा नहीं कि आप रफली कोई मैप बना रहे हो और उसका एक ऐसे बना दिया कुछ भी, वो नहीं होता। आप उस जियोग्राफी की लोकेशन को एग्जैक्टली नहीं बता पाएंगे जब तक ग्रिड में नहीं जाएंगे, जब तक लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड नहीं पता होगा तो आप उस मैप को कॉपी कैसे कर पाएंगे। तो कॉपी करने के लिए काफ़ी मदद रही जब आठ हज़ार लोकेशंस को इन्होंने लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड पे दिखाया और उस ज़माने में प्लेन मैप पे, एक फ्लैट मैप के ऊपर लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड को इन्होंने जिस तरीके से रिप्रेजेंट किया वो काफ़ी सराहनीय काम था। हालांकि इतनी टेक्नोलॉजी और इतना ढंग से रिप्रेजेंट नहीं कर पाए क्योंकि उस ज़माने में इतनी तो सुविधाएं नहीं थी, लेकिन लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड के ग्रिड सिस्टम को बनाना भी उस समा-, समय में बहुत बड़ी बात थी। तो इन्होंने इस चीज़ को एक तरह से रिप्रेजेंट किया और इसी की वजह से जो पुराना जो रोमन साम्राज्य था उसकी जो, उसके जो मैप्स को और उसकी लोकेशंस को हम ढंग से ट्रेस कर पाते हैं, इंगित कर पाते हैं कि कहाँ तक फैला हुआ था, वो सारी चीज़ें इन्हीं के वजह बदौलत हो पाता है कि टोलमी के जो मैप्स हैं उनका सहारा लेके हम रोमन साम्राज्य को, ग्रीक साम्राज्य को समझने की कोशिश करते हैं। तो ये इनका कंट्रीब्यूशन था जियोग्राफी के फील्ड में, मैथमेटिक्स के फील्ड में, एस्ट्रोनॉमी के फील्ड में, जो कि बहुत ही सराहनीय इन्होंने काम किया था उस ज़माने को देखते हुए। जितनी सुविधाएं इनके पास थी उनका इन्होंने ढंग से उसमें काम लिया और साइंस को एक तरीके से आगे प्रमोट किया। तो होपफुली आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक और शेयर तो कर ही सकते हैं।
और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और इस वीडियो की पीडीएफ या किसी भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्यूरी हो उसको अगर आप जानना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए Telegram लिंक को ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पे आप बात कर सकते हैं। So thank you so much for watching this class. Have a good day, see you next class.